हेलो दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही है जो मेरी video है वो क्यों नहीं आ पा रही थी, ठीक है। जैसे कि मेरे सर में यहाँ पर दर्द भी था और उसकी जो रिपोर्ट थी मैंने यहाँ पर निकलवाई थी, यानी कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं vitamin b12, ठीक है। और इसे कुछ लोग vitamin b12 भी बोलते हैं, ठीक है। हालांकि इसका नाम सही होता है vitamin b12। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि एज है मेरी यहाँ पर 25 यानी कि 25 ईयर है। और यहाँ पर जो रिपोर्ट है वो आप देख सकते हैं 20 अगस्त की है 2024 की, ठीक है। इसी के साथ में हम जानेंगे अगर vitamin b12 अगर हमारे शरीर में कम होता है तब आखिर इसके लक्षण क्या होते हैं और इसे चेकअप कराने में आखिर कितने पैसे खर्च होंगे और इसी के साथ में इसे पूरा किस तरीके से किया जा सकता है, ठीक है। तो मैं चलिए आपको यहाँ पर बता देता हूँ। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो कि एक सौ सड़सठ है, यानी कि यानी कि कम है मेरी, ठीक है। और होना कितनी चाहिए, एक सौ सतासी से आठ सौ तिरानवे तक, वो सॉरी तिरासी तक, ठीक है, होना चाहिए। पर यहाँ पर अगर इन दोनों के बीच में या फिर इन दोनों के मैच करती है यहाँ पर तो वो नॉर्मल में आती है, ठीक है। पर यहाँ पर मेरी अभी भी इसके मुकाबले यहाँ पर कम है दस परसेंट, ठीक है। पर इसके अगर कम होती है तो इसके लक्षण क्या-क्या होते हैं, जैसे कि शरीर में कहीं पर सुन्नापन्ना, ठीक है, कभी पैर सो जाना बार-बार, या फिर हाथों में सोना, हाथों में सुन्नापन हो जाता है वाली टाइम, ठीक है। इसी के साथ में सर में दर्द, या फिर आपका सर आपको लग रहा है कि सुन्न सा पड़ गया, कि ये वाला हिस्सा पड़ गया, कि पीछे वाला हिस्सा पड़ गया, ठीक है, तब इस तरह की जो प्रॉब्लम है तो ये भी एक लक्षण होता है, ठीक है। इसी के साथ में अगर आपकी मांसपेशियां हैं जिनमें ऐंठन है या फिर दर्द है, ठीक है, तब भी ये भी लक्षण है इसका, ठीक है। तो ये मेन लक्षण है, ठीक है। हालांकि इसके लक्षण तो बहुत सारे होते हैं, पर अगर आपको सुन्नापन रहता है ज़्यादातर, ठीक है, और आपको लग रहा है कभी पैर में दर्द है, कभी हाथ में दर्द है, कि हाथ सो गया, ठीक है, या फिर पैर सो गया, या फिर आपको लग रहा है कि सर यार एक तरफ का इसका सुन्नापन सा लग रहा है मुझे, ठीक है, तब आपको vitamin b12 की जांच यहाँ पर यानी कि vitamin ट्वेल्व की आपको यहाँ पर जांच कराना चाहिए, ठीक है। अब इसकी फ़ीस की बात कर लेते हैं। इसकी जो फ़ीस है, जैसे कि मैंने तो इसे चार सौ रुपये में यहाँ पर करा लिया था, ठीक है। हालांकि इसकी जो पैसे हैं वो हज़ार रुपये तक जाते हैं, ठीक है। तो आप ये निर्भर करती है कि आप कहाँ पर करा रहे हैं, किस एरिया में, ठीक है, और कहाँ पर, ठीक है। तो आप इसे जांच करा सकते हैं। इसके साथ में अब इसका इलाज क्या है, जैसे कि मेरी तो यहाँ पर दस परसेंट ही अभी कम है, ठीक है। तो यहाँ पर टैबलेट्स भी मुझे यहाँ पर बताई गई हैं, ठीक है, कि आप टैबलेट्स ले लीजिएगा, जो कि एक मंथ का कोर्स होता है, ठीक है। तो मैं मेडिकल से यहाँ पर टैबलेट ले आया हूँ और उन टैबलेट्स को प्रतिदिन मुझे एक टैबलेट्स लेना है एक मंथ तक। तो जो मेरी यहाँ पर vitamin b12 जो कि कम है, ठीक है, वो यहाँ पर पूरी हो जाएगी। अब एक्चुअली में ये हमें मिलता कहाँ से है, जैसे कि हमारे शरीर में तो नहीं होता है, जैसे कि जो भोजन होता है, ठीक है, उसके द्वारा हमें मिलता है। और ये पाया किस किस चीज़ में जाता है अधिक, ठीक है, जैसे कि जो मांसाहारी लोग हैं तो वो तो मांस से पूरा कर लेते हैं इसे, ठीक है। और अंडा है, जैसे कि दूध है, दूध में बी vitamin ट्वेल्व काफ़ी अधिक पाया जाता है, ठीक है। इसी के साथ में केला है, तो आप इन चीज़ों को रोज़ाना अपने खाने में ले सकते हैं। तो इससे यह है जो आपकी vitamin b12 है वो पूरी हो जाएगी, जल्दी ही बढ़ने लगेगी, ठीक है। अब ये काफ़ी लोगों में अधिक भी पाया जाता है, पर ऐसा बहुत ही कम होता है, ठीक है। तो इससे जैसे कि किडनी वगैरह है, लीवर वगैरह में अगर कभी आपका इन्फेक्शन है यानी कि, तो उस वजह से भी ये कम होने लगता है, ठीक है। जैसे कि काफ़ी लोगों को किडनी से रिलेटेड दिक्कत होती है, उसमें पथलियाँ वगैरह हो जाती हैं, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में अगर उनका सुन्नापन जो पैरों में पड़ रहा है या फिर वो प्रेग्नेंट हैं, ठीक है, तब ऐसी स्थिति में उनका जो vitamin b12 है वो यहाँ पर यानी कि कम हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में अगर प्रेग्नेंट हैं तो आप उनका दूध बढ़ा दीजिएगा, ठीक है, ये सबसे अच्छा है, ठीक है, क्योंकि बच्चे के लिए भी सही रहता है और बच्चे की माँ के लिए भी, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहता है अगर आपके घर में कोई प्रेग्नेंट है तब, ठीक है। तो आप उसे दूध की मात्रा कर दीजिएगा। अगर उन्हें जैसे कि मीठा खाना पसंद नहीं है तो उन्हें बिना चीनी का या फिर कम चीनी डाल के भी दे सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है vitamin b12 हमारे शरीर के लिए, क्योंकि नया खून बनना और हाथों पैरों में सुन्नापन होता है। जैसे कि हम कहीं पर बैठ जाते हैं तो दो मिनट नहीं हो पाते हैं तभी तक हमारे पैर जो सोने लगते हैं। अगर कभी कभार सोता है जैसे कि हफ्ता खाड़ में, ठीक है, आप बैठ गए और आप बैठे बैठे का ज़्यादा काम करते हैं, ठीक है, तो वो चीज़ अलग होती है, ठीक है। पर ज़्यादा ही अगर आपको परेशानी महसूस हो रही है तब आप इस जांच के लिए करा सकते हैं, ठीक है। हालांकि vitamin जो b12 हैं इसके कैप्सूल्स भी आते हैं, टैबलेट्स भी आते हैं, इंजेक्शन्स भी आते हैं। injection है आपको दो से तीन injection या फिर पाँच injection लेने होते हैं। ये आप अपने डॉक्टर से इसके बारे में ज़रूर सलाह ले लें, ठीक है। ये एक मेरी राय है और ये video मैं इसलिए यहाँ पर अपलोडेड कर रहा हूँ कि जो मेरी video थी वो यहाँ पर नहीं बन पा रही थी क्योंकि मेरा दिमाग ही काम नहीं कर रहा था, ठीक है। उसके बाद में मैंने इसे जांच कर पाया और मुझे ऐसा लगा, ठीक है। तो मैंने डॉक्टर के पास गया, उन्होंने मुझे बताया कि आप इस चीज़ की ज़रूर जांच कराएं, ठीक है। तो मैंने इसमें जांच भी कराई और उन्होंने उससे पहले, ये रिपोर्ट लेने से पहले, जांच करवाने से पहले मुझे यहाँ पर टैबलेट्स भी दी थी इनकी, ठीक है। उन्होंने कहा था कि आप इसे खाएं, क्योंकि उन्होंने दो पत्ते दिए थे, तो मुझे लग रहा है कि उससे पहले और भी कम होगी यहाँ पर, ठीक है। तो उसके खाने के बाद, उन दोनों पत्तों को खाने के बाद तब मैंने इसे जांच कराया और उसके बावजूद में भी ये कम निकली, ठीक है। तो हो सकता है अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो आप इसे करा सकते हैं। और आपका कोई भी सवाल जवाब है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।